अब आजुको चर्चामा स्वास्थेलाई उठाउं रा स्वास्थेलाई समग्र रूपले रा इसलाई सारम समा आज साधार आण भासामा सबैली बुजने गरी इसलाई जानने कोशिश करूं रैसको अब्रिष्टित चार चाजाईं अंतर गर्ने छू अब मानव स्वास्थे आज जटील अवस्थामा आएको छू रिटरा यो सन्हीं जटील नहीं थियो अब मानव कुछ चेतना और चेतना भंदा फिर जटील नहीं छू इसको उच्चता जटी धेरे छत कितिने जटील छू यो फिर यही जटील ता अनुसार नहीं उसले आपनो स्वास्थे को लागी पनी जटील नहीं भंदा निभावन पन होंच यो महत्त बनकुरा पहिला याद रहूं मानिश को चेतन इस्तर बनस्पति देखी यहां सम्मद जुन छू यो जटी जटील छू ते यही जटील ता को अनुरूप नहीं उसले स्वास्थे को लागी भंदा पनी जटील नहीं खेलने पने हूंच यो परकिर्टिको बसमा अरू माना भंदा तलो चेतन इस्तर बाएका जो आमिर देख चाहूं तो उन्हें हरुको कुने हस्पिटल छाई ना तो कुने आउसधी उन्हें हरुले तो कुने तयार पारे गए जहां यो रोग लागे पच्छी तो आउसधी खाने ना उन्हें हरुशंग विश्व विद्ध्या लाए छाँ माती साधन हरुशं जसले मानावश्वश्वष्व्वास्टे कु लागी अजा जी हामी इस बिज्ञान को यूस्व हमजे लिय जी लयाका खों जेल्श्व अपनाये का खों तै यो उन्हें हर संग छाइन फेरी पने उन्यहरों तेती रोगी देखें दाइन तेती रोगी छाइनन जती यो मानव छा तो यहां भूल कताई भाय को छा भूल पक्काई भाय को छा अब हमी इस परकिर्दिलाई पने मानव स्वास्ते को अनुकूल ता बाट बिकरीत बनाई सके का छों यो हमी सभई लेठा अच्छा पहिला हम्रोब भाताबरण नहीं मानव स्वास्थेको अनकोल छाईना यो पर्तिकुल रूपमा हमिले परकेतिलाई उपयोग गरेका छों यो तरह हमिले सब्रीले बुच्छों हमिले नबुजने भनेको मानव स्वास्थे को लाड़ी मानिस कहां निरद चुक्यों, मानिस ले कहां भोल गर्यों अब मानिस को जुन उच्चतम चेतना को जटेलता छो, यही जटेलता अनुरोप नहीं उसले आपनो स्वास्थे को बेवस्था गर्णो पर ने थे फिर हमेंले बाहरे एटी धेरे बेवस्था बनाए का छो, एती धेरे विग्यांद्र परविदि को रोपमा एती धेरे बिकास हमेंले बाहरे लेयाय का छो तो एती ध्याश्य स्लेगा जरता हों, ये धार हों एक माå कीला मानीश भूला गत्रा कात हों ध्याश्यश्यां कुठ्ण बजस्ष्य में कारण नहीं हो यो उचाय को कारण नहीं हो यो गर्यों फिरी मात्रो खाना लाउना र वस्नों को लागी पनी इस त्रो बेवस्ता गर्यों जो उबंदत तल्लो चेतन इस्तर पहे को लाई ये त्रो गर्णू पर निकुनी आवसेक्ता नहीं छैने इद्धी को लाईगी खाना बसनारा लाउना को लागे यू उन्हें हरूलाई सित्तेई माँच तो मानावलाई की सित्तेई माँच धिये ना रा उचले पूरा जिबन नहीं एसे को लागे खर्च करी रहे कुछ अब एस ते जटेल उपयोग उसले आपनो स्वास्थेको लागे पनी गणो पने थियो उसले एस तर्फ पनी स्वाचन पने थियो कि मानिस लाए रोग किना लागछ रोग को कारण की हो कि ये भूल भायर रोग लागछ रोग लागन तो भोल नहीं हो इति जटेल इति उच्छ चेतना भाय को लाए तो उसको सबेई बसमा गार्न सकने चेतना यो परकिर्ति लाए नहीं बसमा इतर परकिर्ति लाए नहीं स्वइच्छीक उपयोग गर्ण सकने जेतना लाई रोग लागनु त गल्ती नहीं हो भल नहीं हो रोग नलागनु परते युँः फिर हेमले रोग लागे गुलाई उपचार गरनमा इति धेरा ही गर्युँआ। तरह रोग की न लाग्च रोग न लाग्णकू लाग्य हामिले कही पनी करेनू बस सरल भासामा साधार मानिसले बुझने भासामा सबेले बुझनु नहीं परने भासामा एत्ती एक कुराच और कही पनी छाइन। और कही जाननों पर देए ना कुने विश्व विध्याले पड़नों पर देए ना कि सास्त्र को कुने जाही देए तिमी सुस्थ बनना को लाग्ये तिमी निरोगी बनना को लाग्ये और कही गनने पेको नहीं अवस्थितीक क्यों नाम जानु पर दै वही पनी जानु पर दै बस एत्ती आने हुनछ नो कि रोग लाक्च किन रोगकीन बन चा रोग कशरी बन कि कारण ले बन चा कि ब्हुल भहर रोग लाख जीht आत्तीक कारण याने हुनच तो तक यही भोल मानिस ले गरहेक हो battle उसले तो कारण लाए थापाूने पर थेओ तिस कारण को निवारण चुन पर थेओ रोग लागने कारण जुन्फ, त्यों कारण घट नरदेन के अगया थेओ तो रोगी बनने थिये न। उसले रोग नहीं लागने थिये न। तो हमेले रोग को कारण लाई जाने नौ। अब इसको लागी हमले खाना जाननौ परछा, स्वस्ना जाननौ परछा, मन को सुद्धता, विचार को सुद्धता, आहार, बिहार, इस सभी बाहरी चीजुन। तो अब उसले स्वयम लाई जाननौ परणे च। रोग उस्वयम में लाग थिये पने फईला उसले आप उस्वयम लाई जाननौ परणे च। तो म को हूं मुल यो थियो, स्वास्थे को लाईगी पने यो जाननौ परणे च। फेरी स्वास्थे को लाईगी म को हूं फने ज्यान यो अमिल्द जस्तो लाग च। तर होई कारण यही नही हो। रोग कीना लाग च। पनौ पहिला म को हूं फने र जानन पने हूंच। पहिला आफन सत्ता न जाने सम्मा तद त्यो रोगी मानेश नही हो। उसलाई बाहिर रोग लाग नौ तो रोग जे सुके होश। त्यो सुभादेच। जसले मा को हूं भने र जान्दच। जसले आफनो सत्ता जान्दच। जसले आफनो सत्ता मार हन्च। आफनो सक्ति देखदच। आफनो सक्ति को उपयोग गरदच। तब उसलाई रोग लाग दाईन। तब मानव छे मतलाई रोग लाग दैना, मानव लाग लाग दैना जसलिकी म स्वेम कुहूं भने रजानेव, तब उसलाई रोग लाग दैना बुद्ध बन्चन आफनो डाक्टर आफई बना आफनो चिकिस्षक, आफनो बैद्दे तिमें आफई हो उनको भनाई को मतलब पनी यही हो, तब तिमें को हो, मा को हूं, मेरों सक्तिक की हो, सामर्थिक की हो बस यो देखियो, यो जानेव, यो भगियो तो यो रोग कीना लाग छे भने सवाल नहीं बन दै सबही रोग संगर लड़ने छे मता मानेश माच मानेश कुनेई पनी रोग संगर हार न सकता हीन। अहिले बर्तमान रूपमा हामनों लागे जटिल, बायको कोरोना भाहिरस को उपचार पन यहीं इम्योन सिस्टम नहीं हो, उसको सामार्थ नहीं हो और को आउसदी हामिले बनावन भायका छाईन। ता अब इसलाई ते स्विकार नू परेव। इसको आउसदी हो, उस्वेम हो, उसको इम्योन सिस्टम हो, जशको इम्योन सिस्टम हो छो, जो तेस भाहिरस अंग लड़न सक्छ जशको छेमता छो, ता उसलाई कोछोना भाहिरस ले मार बैना, जशको छाईना, जो रोगी छ, ता उसलाई मार छा और को अब्विकाल पतत काल हामी संगत छाईना, अब यू अवस्थामा, इस तो अवस्थामा पनी हमी वचियार भाहरत देखना सके नाउपने, सारा रोग को काराण यही नहीं हो, सारा रोग को यही नहीं हालत हो अब हां मिले, रोग कीना लाग छा, तहां बाटा लाग छा, मक को हूँ, यही आयाम का सवाल हरू हूँ, इस लाई जाननू पने छा अब रोग लागे पच्छी के गरने, पविश्यमा रोग लाग छा अनि उपचार गणा को लागी धन संपती को जुह गरने छोरो लाई डक्टर, फिर होस्पिटल को लागी, जो हमरो भगवान छा जासले, जुन आजुको मानिस को लागी भगवान छा तेस चिकिसा सास्त्र लाई हामेरे जुन रुपमा उपयोग, मान ले आयका छूं तेव मानिस को लाजी अभिशाफ सार्भेत भगवोच, तेव मानिस को भगवान होई तेव मानिस को चिता हो, तेहां मानिस मर्च फेरी मानिस ले सोच छो ने हम्रों भगवान हो यहां उपचार होई न जब रोग लागे हो जब रोग लागने काराण उसमा घटना सक्छ तो ओ मरे कैई हो ओ मानिस नहीं होई जसलहें रोग कारान थाहा चाहिए लाग जस मग खुम भणने जान दाए न तो उसलहें रोग लाग जेपनी रोग लाग जय आपनो इस्ठिती मा थाहिए आपनो सक्टी मा थाहिए जय शवयम माcuss्टीप छाहिं आपनो सक्टी उप ध्योग सा Mexican जान दें ता ऊण रोगी नहीं फिर उसको उपचार चाहे ना उसको उपचार असम्भव्च तो विज्ञान ले उपचार गरना सकदे ने तो आउस्वती ले उपचार गरना सकदे ते अस्पिटल मा उपचार हो दए ना ते में यह उटा रोग शंचु भएर घर मा आये उपणे मा संचु भएं मा बांचें वाइन यह बिल्कुल है ना ते में एती बेला नहीं मरी सकेगा छो जाती बेला तिन में रोग लागने काराण घर्ट आतो हो रोग को काराण के हो यो जाने छे मता छो मेरा अंधीम इस्थिति यो होई ना अंधीम इस्थिति हो मा को हो मेरो सक्ति के हो मेरो सामर्थि के हो मेरो यो स्वैम को सता के हो यो सता को बायोग मा ले गान सकेगा छो या छाई ना तो यह सक्ति यह स्वयम को सत्ता यह स्वयम को स्थिति यहां आओ इसको पहिचान गर यह सक्ति आपनों सक्ति लाई देखा तो कुने पने रोग बन देना रोग को काराण ने घर देना तो यही सामा थेली जेगर छा यह सबै निरूगी हुन छा उसले रोग कहेले लाग देना यह सुनिस्चीत छा जो स्वयम को सत्ता मा छा उसले रोग लाग देना इसले रोग लागे हो तो उसले गलती गर हो उसले भूल गर हो फिर आज हमें लेस बाता बराण लाई सबै को लागी परतिकूल बनाय का छूँ अब इसमान जिम्मेवार हानी सबै हो फिर तियो जो स्वयम को सत्ता मा भय को बिगती लाई पनी अब इस परतिकूल बाता बराले असर गारने छो फिर उसले रोग लोगी बारने छो अब यहां बिगती फांदा पनी अब मानव जाती नहीं जब अब आप दही बनने पाने छो अथा इस तरफर सोचूंग आज गुलाई यहती नहीं